हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। Good morning to all the students. जैसे कि पता है आपको कि हम दिसंबर महीने के topic wise current affair start कर चुके हैं और आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है गवर्नमेंट स्कीम्स। जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स नेशनल लेवल पे या किसी स्टेट गवर्नमेंट ने स्टार्ट की है दिसंबर के महीने में, वो हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक आपने ज़रूर देखना है और ध्यान से सुनना है।
लेकिन सबसे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को अपने गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाएं और इसको डाउनलोड करें। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करना है। आप एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन जो है वो बाय कर सकते हैं, दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। एक बार मेरे कहने से प्राइस जरूर चेक करें, आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इतने कम प्राइस पे हम आपको बहुत सी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्या क्या आपको मिलेगा? आपको मिलेंगे daily current affair. Daily current affair में दोस्तों तीन सेक्शंस होंगे, एक में डिटेल करंट अफेयर होंगे, एक में question and answer format current affairs होंगे जो कि आपको ई बुक की मदद से मिलेंगे, और एक होगा क्विज जो कि आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली अटेम्प्ट कर सकते हो। ऐसे ही वीकली सेक्शन तैयार किया गया जिसमें आपको दो पीडीएफ्स मिलेंगे, जिसमें एक डिटेल करंट अफेयर की होगी, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा, लेकिन एक क्विज होगा जो कि हर हफ्ते आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा मंथली सेक्शन। इसमें चार तरह की पीडीएफ्स मिलेंगी जो कि अलग-अलग तरह से आप यूटिलाइज कर सकते हो, जैसे कि स्टडी पीडीएफ है, ये डिटेल करंट अफेयर है जिसमें आपको थ्योरेटिकल करंट अफेयर मिल जाएगा। एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में जितने भी करंट अफेयर डिटेल में मिलेंगे वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में इसमें मिल जाएंगे, तो प्रैक्टिस यहाँ से कर सकते हो। बेस्ट हंड्रेड current affairs भी आपको दिए जाएंगे जो कि उस महीने के बेस्ट करंट अफेयर्स होंगे, उसमें हंड्रेड करंट अफेयर जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में आपको दिए जाएंगे। एक पॉकेट पीडीएफ होगी, मतलब जल्दी जल्दी में करंट अफेयर्स को रिवाइज करने के लिए दो लाइन में, तीन लाइन में, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। इसी के साथ हम आपको दे रहे हैं टॉपिक वाइज करंट अफेयर। हम बीस बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अलग-अलग पीडीएफ आपको प्रोवाइड करेंगे। अगर आप पर्टिकुलर किसी एग्जाम के लिए कुछ टॉपिक्स को रिवाइज करना चाहते हैं, जैसे कि आप इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स को रिवाइज करना चाहते हैं, अवार्ड्स को रिवाइज करना चाहते हैं, तो इस पीडीएफ के थ्रू आप कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट है, बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो हम आपको तीन अलग चीज़ें प्रोवाइड करेंगे, जिसमें बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड डिटेल करंट अफेयर, उसी से related question and answer format current affair आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, और बैंकिंग एंड इकोनॉमी का क्विज भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो, हर महीने हर महीने अटेम्प्ट कर सकते हो हमारी एप्लीकेशन के ऊपर। और अगर जितना भी करंट अफेयर अभी तक हो चुका है, जैसे मान लो आपका एग्जाम जो है वो थर्टीएथ ऑफ मे को है, तो उनतीस मई तक जितना भी करंट अफेयर हो चुका है वो सारा का सारा एक ही पीडीएफ से रिवाइज करने के लिए उसी साल का आप एग्जाम पीडीएफ का यूज कर सकते हैं। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे दिया जाएगा। इसमें आपको दो चीजें मिलेंगी, एक तो डिटेल, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में भी हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन बजट और इकोनॉमिक सर्वे से बनाए जा सकते हैं।
और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का, हर यूनियन टेरिटरी का करंट अफेयर भी अलग से प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अलग अलग नहीं, सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेंगी। सिर्फ आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, क्रैक करंट अफेयर्स के ऊपर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब करें। उसके बाद जो है वो आप टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हो, वो मिलेगा आपको अगर आप इस कोड का यूज़ करोगे ए एस एच वन जीरो का। लेकिन किसी भी तरह की क्वेरी है तो इस ईमेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं, इस नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।
तो स्टार्ट करते हैं दिसंबर महीने के टॉपिक वाइज करंट अफेयर। और आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन है गवर्नमेंट स्कीम्स जो भी दिसंबर के महीने में रिलीज हुई हैं, चाहे वो स्टेट ने की हैं चाहे वो सेंटर ने की हैं। तो एक बार पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, कौन सी स्टेट ने रिसेंटली एक स्कीम लॉन्च की है अरुणोदय 2.0? तो अरुणोदय पहले एक लॉन्च हो चुकी थी, अब ये दूसरा वर्जन है जो कि एक डायरेक्ट बेनिफिशियरी ट्रांसफर स्कीम है, मतलब लोगों के अकाउंट में सीधा पैसे आएंगे और ये 10 लाख से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा देगा। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये स्कीम लॉन्च की है 2.0 असम ने। आंसर क्या होगा इसका? 4 होगा। तो असम के जो चीफ मिनिस्टर हैं हिमंत बिस्वा शर्मा जी, उन्होंने अरुणोदय 2.0 जो कि एक फ्लैगशिप स्कीम है असम गवर्नमेंट की, उन्होंने इसको स्टार्ट किया है और टोटल इसमें जो पैसा खर्च किया जाएगा वो इकतालीस सौ बयालीस करोड़ रुपए जो है वो हर साल खर्च करने का अनुमान जो है वो लगाया गया है। और इस स्कीम को गुवाहाटी असम से लॉन्च किया गया। तो जो इकतालीस सौ बयालीस करोड़ रुपए जो खर्च करेगी असम गवर्नमेंट, ये सबसे ज़्यादा है किसी भी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र स्कीम के लिए जो भी इंडिया में लॉन्च की गई है, चाहे वो स्टेट के द्वारा चाहे वो सेंटर के द्वारा। और ये फर्स्ट फेज जो अरुणोदय का था उसमें सतारह लाख औरतों को कवर किया गया था। जो फर्स्ट फेज था उसमें सतारह लाख औरतों को कवर किया गया था, जिसमें उनको बारह सौ पचास रुपये हर महीने दिए जाते थे। दस तारीख को उनके अकाउंट में जो है वो बारह सौ पचास रुपये डाले जाते थे। लेकिन अब इसमें 10.54 लाख मतलब लगभग 11 लाख नए बेनिफिशरीज जो हैं वो ऐड किए गए हैं और इसमें अब टोटल हो गए सताईस लाख के लगभग। तो बारह सौ पचास रुपये हर महीने औरतों के खाते में जो है वो डाले जाते हैं और 10 तारीख को वो डाल दिए जाते हैं। ये है direct beneficiary transfer scheme Orunodoi 2.0। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। उस मिनिस्ट्री का नाम बताना है जिसने रिसेंटली जो ड्यूटीज़ या टैक्सेस के ऊपर जो रिफंड मिलता था या आप कह सकते हो उनको छूट थी, वो कुछ प्रोडक्ट्स के ऊपर जो भी एक्सपोर्ट किया करते थे उसमें जो है वो टाइमलाइन बढ़ा दिया है, मतलब वो एक्सपैंड कर दिया है स्कीम को, उसमें और भी कई चीज़ें जो है वो क्या कर दी हैं, ऐड कर दी हैं। तो नाम से पता लग रहा है ये कौन कर सकता है, ministry of commerce and industry की तरफ से किया गया है। तो याद रखना है ministry of commerce and industry की तरफ से remission of duties and taxes on exported goods, मतलब नाम से पता लग रहा है कि हम जो ड्यूटीज़ और टैक्सेस लग रहे थे उसको रिमिट करना या आप कह सकते हो उसको छोड़ देना, एक्सपोर्ट जो हम कर रहे हैं, जो बाहर भेज रहे हैं चीज़ों को, तो ये 15 दिसंबर 2022 से अब ये रहेगा कब तक, 30 सितंबर 2023 तक, मतलब लगभग 9 महीने जो है वो इसको बढ़ा दिया है।
और ये एक्सपेंशन जो है इसमें कई चीज़ें आएंगी, मतलब इसमें कई चीज़ों को इंक्लूड किया गया, जैसे कि कोई केमिकल सेक्टर से जुड़ी हुई चीज़ है, फार्मास्यूटिकल सेक्टर से जुड़ी हुई है, दवाइयों से जुड़ी हुई है, या कोई आयरन एंड स्टील की कोई चीज़ है, तो उसमें आपको जो है वो ड्यूटीज़ और टैक्सेस से छोड़ दी जाएगी। तो ये स्पेशली इंडियन ट्रेड क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो एच एस एन हमारे कोड हैं, जिसके अकॉर्डिंग गुड्स को जो है वो कोड किया जाता है, जिसको हम कहते हैं हार्मोनाइज सिस्टम ऑफ कोडिंग, तो उसमें इसको ऐड कर दिया गया है। और ये एक्सपेंशन जो है वो सरकार को लगभग हज़ार करोड़ रुपए जो है वो कॉस्ट करेगी सेंट्रल गवर्नमेंट को स्पेशली। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। नेम द स्टेट, उस स्टेट का नाम बताना है जिसने फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी स्कीम को जो है वो स्टार्ट किया है ताकि रीडिंग को प्रमोट कर सकें। देखो एक बहुत ही अच्छा और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी, और ये स्टार्ट किया है तमिलनाडु ने। आंसर क्या होगा इसका? तीन होगा। तो आपने याद रखना है मिनिस्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन जो गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु के हैं, उन्होंने इंट्रोड्यूस किया है फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी स्कीम, जिसका मेन मकसद क्या है कि बुक्स को जाके दे के आना उन लोगों को जो कि लाइब्रेरीज नहीं आ सकते, तो उन लोगों को घर तक जाके बुक्स देना या कहीं और पे जाके बुक्स देना क्योंकि वो लाइब्रेरी नहीं पहुंच सकते। इसका मतलब वो कौन से लोग हो सकते हैं, या तो सीनियर सिटीज़न होंगे, बच्चे होंगे, या जो पेशेंट हॉस्पिटल में पड़े हुए हैं, या फिर डिफरेंटली एबल्ड हैं, किसी तरह से सहायक सहायक नहीं है कि वो लाइब्रेरी पहुंच सकें, तो इसलिए उनको जो है वो जाके ये बुक्स दी जाएंगी। और ये वॉलंटियर्स होंगे, अपनी आप जो हैं वो इस इनिशिएटिव के अंदर जो शामिल होना चाहते हैं, जाके बुक्स दे के आना चाहते हैं, तो वो इसमें शामिल होकर उनको बुक्स पकड़ा सकते हैं। तो मतलब आप कह सकते हो रीडिंग को प्रमोट करने के लिए, पढ़ने को प्रमोट करने के लिए इस ये तमिलनाडु ने स्टार्ट किया है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी स्टेट है जिसने रिसेंटली एक स्कीम का उद्घाटन किया, sanitation workers development scheme. Sanitation workers development scheme, ताकि सैनिटेशन वर्कर्स को अच्छे तरीके से बचाया जा सके, उनकी सेहत का ध्यान रखा जा सके, सारी चीज़ों को उनके बारे में सोचा जा सके। और ये स्कीम स्टार्ट की है तमिलनाडु ने। तो आंसर क्या होगा? चार होगा। तो तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर जो एम के स्टालिन जी हैं, उन्होंने सैनिटेशन वर्कर डेवलपमेंट स्कीम का उद्घाटन किया ताकि जो भी सैनिटेशन वर्कर हैं उनकी हेल्थ का ध्यान रखा जा सके, उनको बचा के रखा जा सके। तो चीफ मिनिस्टर ने एक मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च की है, एक लोगो भी लॉन्च किया है सैनिटेशन वर्कर लोगो, और मोबाइल एप्लीकेशन का नाम है श्वास। श्वास का मतलब है sanitation workers health welfare and safety, मतलब एक तो उनकी हेल्थ का ध्यान रखना है, एक उनकी सेफ्टी का ध्यान रखना है, और साथ में सैनिटेशन वर्कर कितने हैं उसका एक सेंसस भी तैयार करना है। तो ये मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू जो है वो तैयार किया जाएगा। तो तमिलनाडु ऐसी दूसरी स्टेट बन चुकी है जिन्होंने सैनिटेशन वर्कर्स के लिए इस तरह की स्कीम जो है वो स्टार्ट की है। पहली स्टेट कौन सी थी इसमें? ओडिशा थी, जिन्होंने इस तरह की स्कीम को स्टार्ट किया था।
अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी स्टेट है रिसेंटली जिसने एक upgraded version inner line permit system portal का जारी किया है? एक बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। इनर लाइन परमिट मतलब अगर इस स्टेट में कोई भी बंदा बाहर से आता है तो उसको inner line permit system portal के ऊपर रजिस्टर होना होता है, और ये स्टेट है हमारे पास मणिपुर। आंसर क्या होगा? चार होगा। तो ये मणिपुर के जो चीफ मिनिस्टर हैं एन बीरेन सिंह जी, उन्होंने इस स्कीम को लॉन्च किया है, या आप कह सकते हो इस पोर्टल को अपग्रेडेड वर्जन को लॉन्च किया है, ताकि जो इंडिजीनियस पीपल हैं, जो मणिपुर के ही लोग हैं, उनको किसी तरह से हम बचा सकें। तो पोर्टल का मेन मकसद यही है कि जो भी विजिटर्स बाहर से आ रहे हैं मणिपुर के अंदर, तो वो पहले inner line permit system portal के ऊपर अप्लाई करेंगे। अब और भी आसान हो गया, नया डेवलपमेंट या नया वर्जन जो है लॉन्च कर दिया गया है। तो स्टैटिक क्वेश्चन है, आप स्लाइड से पढ़ सकते हैं। कौन सी डिस्ट्रिक्ट में असम चीफ मिनिस्टर जो हिमंत बिस्वा शर्मा जी हैं, उन्होंने फाउंडेशन स्टोन भी, कई चीज़ों का नींव पत्थर भी रखा है, कई प्रोजेक्ट्स को उन्होंने इनॉग्रेट भी किया है, और ये प्रोजेक्ट्स लगभग 900 करोड़ रुपए के हैं और 938.38 करोड़ रुपए के हैं। और ये स्पेशल क्वेश्चन असम स्टूडेंट्स के लिए, उनके लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन जो बाकी स्टूडेंट्स हैं वो इसको स्लाइड से देख लें। और ये डिस्ट्रिक्ट कौन सी है? डिब्रूगढ़। आंसर क्या होगा इसका? दो होगा। और डिब्रूगढ़ डिस्ट्रिक्ट जो कि असम के अंदर आता है, तो उसमें कई तरह के उन्होंने प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए, कई प्रोजेक्ट्स का नींव पत्थर रखा। जैसे अगर फाउंडेशन स्टोन की बात करें तो एक मिनी स्टेडियम बनाने जा रहे हैं वो चार जगह पे, एक रूरल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाने जा रहे हैं वो यहाँ पे डिब्रूगढ़ के अंदर, और साथ ही एक गवर्नमेंट का इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बनाने जा रहे हैं। ऐसे कई तरह के प्रोजेक्ट्स का नींव पत्थर जो है वो रखा गया। कई प्रोजेक्ट्स उन्होंने इनॉग्रेट भी किए, जैसे एक गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज डिब्रूगढ़ के अंदर उसका उद्घाटन किया गया। एक आप कह सकते हो पाइप्ड वाटर सप्लाई स्कीम का उद्घाटन जो है वो यहाँ पे किया गया। तो इस तरह की कई चीज़ों का उद्घाटन जो है वो यहाँ पे किया गया है। तो ये थे हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs. अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आप हमारे हर प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, लिंक्डइन है और टेलीग्राम चैनल है। हर ऑफिशियल चीज़ टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो आप उसको जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। Thank you guys, take care and bye bye.